पब्लिक टीवी आपकी आवाद प्रतियां लेकर सडकों पर बच्चे चल रहे थे जहां अधिकारियों ने सभी को जागरुक किया तो वहीं सलोगन के माद्यम से सभी को नियमों के प्रतिछात्रों ने भी जागरुक किया इस दोरान आटियो भीमसें सिंग ने कहा कि भारत में 70% सडक्स दुरगटना नियमों का पालन ना करने की वज़े से होती है ऐसे में हम सभी लोगों को नियमों का पालन करना चाहिए ताकि होने वाले हादसों से बचासा जा सके तो वहीं डियाईजी शला माथुर ने कहा कि आतयात माहा चलाने का मकसद मुख्य रूप से ये रहता है कि आप सभी को नियमों के प्रति जागरूप किया जा सके और ट्राइफिक रूल्स को फॉलो करते हुए सभी के जीवन की सुरक्षा की जा सके उन्होंने कहा कि जागरूप ताकी आवश्रता हमेशा रहती है सभी को सिर्फ इसी माहन नहीं बलकि हमेशा ही वाहन चलाने वाले चालकों को भी नियमों के प्रति जागरूप रहना चाहिए वाद प्रति अलग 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 प्रोग्राम जाने और काफी जाने और काफी इंजिरी जो है जैसा की आजस्टिशन गी उडाता उसमें से लगवाद सतर परसंट से अजी परसंटी के एससे हैं जिसको कि हम तरकाल पबाव से अपने नियम्टिम से कंटोल ज़सकते हैं इन्हें सब कीरों के लिए आदिया मुच्चों को जाले किया सकत प्रयास मुझता रहता है और इस मुझा के विश्य शुख से अपने नियम्टिम